नमस्कार, मैं हूं अमित और आप देख रहे हो मेरा YouTube channel DreamCT tutor. तो DreamCT tutor में आपका स्वागत है। तो आज की जो हमारी टॉपिक है वो ये है कि हम लोग जब भी टेक्स्ट को लिखते हैं हैंड राइटिंग स्टाइल में या कर्सिव राइटिंग में, तो उसे हम लोग सॉफ्टवेयर में कैसे लिखेंगे वो आज मैं बताने वाला हूँ After Effects में। तो मैं बहुत ईजी तरीके से इस चीज़ को बताता हूँ कि किस तरह से आप हैंड राइटिंग स्टाइल में After Effects में आप लिख सकते हो। लेकिन आप लोगों से एक निवेदन है, एक रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो को डाउनलोड ना करें, because of बहुत सारी मेहनत लगती है इस वीडियो को बनाने के लिए और जो मैं बता रहा हूँ उसके लिए, राइट। Because of कि मैं आप लोगों के लिए टाइम निकाल कर मैं बनाता हूँ और मेरे पास एक ही दिन होते हैं वीडियो रिकॉर्ड करने के लिए। I think सिर्फ संडे के संडे ही मैं रिकॉर्ड कर पाता हूँ वीडियोज़ आपके लिए। ओके, तो इसके लिए आप मेरी मेहनत को थोड़ा समझो एंड then, uh, थोड़ा सा इसको भी एक्सेप्ट करो कि आप प्लीज़ डाउनलोड ना करो। तो प्लीज़ वीडियो को डाउनलोड ना करें एंड then आप अपनी पढ़ाई स्टार्ट कर सकते हैं या सीख सकते हैं। तो ये मेरा आपसे रिक्वेस्ट है। तो चलिए सीधा चलते हैं अपने कंप्यूटर में एंड देखते हैं कि हैंड राइटिंग स्टाइल में हम लोग किस तरह से बना सकते हैं टेक्स्ट इफेक्ट्स को। तो आज हम लोग देखने वाले हैं कि हैंड राइटिंग स्टाइल को हम लोग किस तरह से यूज़ में ले सकते हैं या फिर बना सकते हैं हम लोग After Effects में। तो बहुत ईजी है। तो सबसे फर्स्ट आपको करना क्या है, यहाँ पे एक न्यू कॉम्पोजिशन आपको ले लेनी है। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे न्यू कॉम्पोजिशन में जाता हूँ एंड then यहाँ पे 1920 ले लेता हूँ एंड then frame rate 25 ले सकते हो। अगर और भी स्मूथ करने हैं तो आप 60 एफ पी एस में भी बना सकते हो। वो कम्प्लीटली आपके ऊपर में है कि आप किस तरह का एनिमेशन बनाना चाहते हो। तो मैं अभी के लिए 25 की जगह में मान लो आप ले सकते हो 25, 30 जैसा आपको चाहिए होगा आप ले सकते हो। तो अगर स्मूथ एनिमेशन करने हैं तो 60 एफ पी एस, अदरवाइज़ मैं 25 एफ पी एस में भी लेके वर्क कर सकता हूँ। यहाँ पे मैं 15 सेकेंड्स की जगह में इतना चाहिए नहीं मुझे, तो मैं यहाँ पे ले लेता हूँ 10 सेकेंड्स के लिए मैं बना लेता हूँ एंड then okay को क्लिक कर देता हूँ यहाँ पे। तो फर्स्ट मेरा यहाँ पे आ गया है बैकग्राउंड। आप चाहो तो अपने अकॉर्डिंग बैकग्राउंड को चेंज कर सकते हो या फिर कोई सॉलिड कलर भी अप्लाई कर सकते हो यहाँ पे। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे एक एक सॉलिड कलर मैं ले लेता हूँ, because black black लेके मैं भी बोर हो गया हूँ, आप लोग भी बोर हो गए होगे। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे फर्स्ट जाता हूँ न्यू में एंड then एक सॉलिड कलर मैं यहाँ पे ले लेता हूँ। तो वो आपके ऊपर है कि आपको कौन सा कलर ज़्यादा बेटर लगता है, तो उस कलर में आप जाकर ले सकते हो। मैं, अ, ले लेता हूँ यहाँ पे थोड़े से ब्लू कलर में ले लेता हूँ इसकी, अ, इस बार एंड then okay को क्लिक कर दो।
तो ये मेरा आ गया बैकग्राउंड। एंड then background को मैं क्या करता हूँ, यहाँ से लॉक कर देता हूँ, because background में मुझे कोई वर्क नहीं लेना है, इसके लिए मैं लॉक कर देता हूँ इसे। Okay, now next thing is कि मैं जाता हूँ टाइप पे एंड then यहाँ पे आपको टाइप लिख लेना है, जो भी आपको चाहिए हो आप लिख लो। यहाँ पे आप हैंड राइटिंग लिख लो, कर्सिव लिख लो। तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ ड्रीम सिटी। ओके, तो मैंने यहाँ पे सिंपल ड्रीम सिटी ऐसे कुछ लिख दिया है, अपने लोगों का नाम, अपने चैनल का नाम, तो आपको जो समझ में आता है वैसा आप लिख लो। ओके, एंड then आप चाहो तो यहाँ पे अलाइन कर लो, सेंटर सेंटर अलाइन कर दो, ये पूरा सेंटर में आ जाएंगे। ओके, अब जब भी आप कुछ भी लिख रहे हो, कुछ भी बना रहे हो हैंड राइटिंग से रिलेटेड, तो मेक श्योर कि आपके जो टाइप, I mean जो आपने फॉन्ट ले रखे हैं वो कुछ कर्सिव स्टाइल वाले ही होने चाहिए। ओके, तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ से मैं सीधा चला जाता हूँ अपने टेक्स्ट पे। तो सीधा चले जाओ यहाँ पे भी, आप भी क्या करो अपने टेक्स्ट पे चले जाओ, डबल क्लिक करो, आ जाएंगे। एंड then यहाँ पे मैं जाकर ले लेता हूँ कुछ कर्सिव स्टाइल में आप ले लो। ओके, तो मैं थोड़ा फाइंड करता हूँ कि मेरा कर्सिव स्टाइल का कौन सा है। तो I think मुझे ये ज़्यादा बेटर लगा, तो मैंने इसे ले लिया है कर्सिव स्टाइल में। ओके, तो आप देख सकते हो यहाँ पे मेरा टेक्स्ट, आ, मैं चाहता हूँ कि थोड़े से बड़े साइज़ कर लूँ, तो हंड्रेड की जगह मैं कर लेता हूँ two hundred percent. Now this is fine. Okay, and then most important thing is कि मैं थोड़ा सा चाहता हूँ कि इसमें ट्रैकिंग यूज़ करूँ। ट्रैकिंग मीन्स दूसरा वो ट्रैकिंग पॉइंट्स नहीं, लीडिंग ट्रैकिंग वाली ट्रैक। ओके, तो यहाँ पे जैसे आप देख सकते हो लीडिंग है एंड then trekking है, तो मैं थोड़ा सा इसको टच करा देता हूँ कि यहाँ पे जो हमें मिल रहे हैं वो थोड़ा सा एक दूसरे में वो थोड़े से चिपके हुए से रहें या फिर थोड़ा सा टच रहे। ओके, तो यहाँ पे मैं टू हंड्रेड को कर लेता हूँ two fifty. Okay, now this is better. Okay, तो आप देख सकते हो कि मेरा यहाँ पे टेक्स्ट आ गया है ड्रीम सिटी बोलकर। ओके, टू फिफ्टी मैंने ले रखे हैं। अब अपने अकॉर्डिंग ले लो, जितना बड़ा साइज़, I mean जितनी बड़ी साइज़ आपको चाहिए उतनी बड़ी साइज़ आप ले लेना। ओके, अब ये होने के बाद आपको करना क्या है, देखो आ, ये भी एक वन काइंड ऑफ मास्किंग है। तो आपको करना क्या है, यहाँ पे जब आपने टेक्स्ट ले रखा है, I mean ले लिया है, तो आपको पेन टूल पे चले जाना है। पेन टूल में आपको जैसे आपके टेक्स्ट हैं उसी के अकॉर्डिंगली आपको यहाँ पे पाथ बनाने हैं। एंड then जब भी आप पाथ क्रिएट करो तो आप टेक्स्ट को सिलेक्ट कर लेना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। एंड then यहाँ पे आप चले जाओ एंड then मैं चाहता हूँ कि इसके ऊपर में ही मैं लिखना चाहता हूँ। सी, तो आप देख सकते हो कि मैं इसके ऊपर में ही लिखने लगा हूँ कुछ ऐसे, राइट। तो इसके ऊपर ही आपको इस पाथ को ट्रेस करना है। याद रखना कि आपको न्यू शेप को क्रिएट नहीं करना है, पाथ सेलेक्ट करके ही आपको बनाने हैं, I mean text को सिलेक्ट करके ही उसके ऊपर पाथ बनाने हैं। तो मैं सिंपल वे में गया यहाँ पे एंड then कुछ इस तरह से पाथ मैंने बना दिए। सी, ओके, तो आपको भी कुछ इस तरह से पाथ बनाने हैं जैसे जैसे मैं बना रहा हूँ।
सी तो कुछ इस तरह से मैंने पाथ यहाँ पे बना रखे हैं, तो आपको भी कुछ इसी तरह से पाथ बना लेने हैं। तो पाथ बन जाने के बाद आपको करना क्या है, आपको चले जाने हैं इफ़ेक्ट्स पे एंड then यहाँ पे जनरेट पे आपको ले लेना है स्ट्रोक। ओके, तो इफ़ेक्ट्स में जाने हैं, जनरेट पे जाने हैं एंड then यहाँ से आपको सिलेक्ट कर लेने हैं स्ट्रोक। सिंपल सा आप स्ट्रोक को ले लो first. And then most important thing is, इसमें दो तीन चीज़ें आपको करने हैं कि फर्स्ट यहाँ पे तो आपके मास्क रहेंगे ही रहेंगे and then most important thing is यहाँ पे जाके रिवील ओरिजिनल इमेज को पहले क्लिक कर दो, ये करना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एंड then यहाँ पे ब्रश के size, you have to just increase brush size. Okay, तो जितना आप इंक्रीज़ कर सकते हो, जितना आपके टेक्स्ट हैं, I mean जितना टेक्स्ट के थिकनेस है उतने आपको ब्रश के हार्डनेस को या ब्रश के साइज़ को आपको ले लेने हैं यहाँ से, राइट। तो जितना हो सकता है उतना आप ले लो। I think 43% में मेरा पूरे टेक्स्ट को मैं कवर कर पा रहा हूँ, तो आप भी कर लेना यहाँ पे। एंड then mask में आपको ऑल मास्क ले लेने हैं, because आप हो सकता है कि कभी आपका पाथ यहाँ पे ब्रेक करे एंड then फिर से आप कहीं से स्टार्ट कर रहे हो, तो अगर आपने दो तीन बार ब्रेक कर रखा है आपने लाइन को, पाथ को, तो आप यूज़ कर सकते हो यहाँ पे ऑल मास्क। ओके, तो ये इंपॉर्टेंट है, थोड़े से आपको देखने पड़ेंगे इस चीज़ को। एंड then अभी आपको करना क्या है, ये होने के बाद आप एनिमेट कर सकते हो। तो मैं क्या करता हूँ, मैं अगेन जाता हूँ यहाँ पे, क्लिक कर दो आप, ओके। एंड then आपको चले जाना है स्टॉप वॉच पे। तो फर्स्ट आपको एंड वाले जो स्टॉप वॉच है ना, इसे कम्प्लीटली आपको ज़ीरो में रखने हैं। तो मेक श्योर कि आपका जो एंड वाला है वो ज़ीरो में हो। एंड then यहाँ पे स्टार्ट वॉच ऑन है, ज़ीरो में है फर्स्ट फ्रेम। एंड then आप चले जाओ थर्टी थ्री सेकेंड्स में, I mean not second में होते हैं, फ्रेम्स में होते हैं। तो मैं यहाँ पे जाकर ले लेता हूँ, आपको जितने मिनट लेने हैं उतने में आप जाकर यहाँ पे क्या करो, इंक्रीज़ करके आप ले लो हंड्रेड। ओके, तो कुछ आप देख सकते हो ऐसे आपके यहाँ पे आ जाएंगे। मैं जैसे दिखा देता हूँ यहाँ पे कि किस तरह का हमारा एनिमेशन है।
ओके, तो कुछ इस तरह से हमारा एनिमेशन यहाँ पे आ रहा है। तो मैं चाहता हूँ कि एनिमेशन थोड़ा जो मेरा है वो थोड़ा फास्ट कर दूँ मैं, तो जस्ट क्लिक करो एंड then थोड़े से मैं फास्ट कर देता हूँ यहाँ पे एंड then आप देख सकते हो मेरा एनिमेशन। ओके, तो कुछ इस तरह से आप एनिमेशन बना सकते हो यहाँ पे जाकर, सिंपल वे में आप एनिमेट कर सकते हो just like a hand writing style में अगर आप कुछ बनाना चाहते हो तो। सी ओके, तो कुछ ऐसा है। ओके, तो कुछ इस तरह से आप बना सकते हो यहाँ पे इस तरह से कर्सिव राइटिंग या फिर हैंड राइटिंग स्टाइल के। तो ये था मेरा आज का टॉपिक हैंड राइटिंग स्टाइल में।
आई होप कि आज की क्लास आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड then अपना प्यार इस तरह से बरकरार रखें। मिलते हैं हम लोग After Effects के न्यू वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, टेक केयर।